दोस्तों, धन कमाने के लिए हर व्यक्ति दिन रात कड़ी मेहनत करता है, लेकिन कई बार कड़ी मेहनत करने के बाद भी व्यक्ति को धन की प्राप्ति नहीं हो पाती। इसके कारण उसे बहुत ही परेशानियों का सामना करना पड़ता है और इन्हीं परेशानियों को खत्म करने के लिए वह बहुत से उपायों को करने में जुट जाता है। तो आइए जानते हैं dhan prapti के लिए सरल उपाय जिससे आप धन संबंधी परेशानियों से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। घर में आर्थिक संपन्नता लाने के लिए किसी भी माह के प्रथम शुक्ल पक्ष को आप ये प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन ये प्रयोग आपको 3 शुक्रवार को लगातार करना होगा और इसके लिए हर शुक्रवार को नित्य क्रम से निवृत्त होकर अपने घर के पूजा स्थल में घी का दीपक जलाकर महालक्ष्मी को मिश्री और खीर का भोग लगाए। इसके बाद उनके सामने इस मंत्र का विधिवत जप करे और ये मंत्र है ओम श्री श्रीये नमः। आपको इस मंत्र का 108 बार जप करना है और इसके बाद 7 साल से भी कम आयु की कन्याओं को भोजन करवाए। ध्यान रहे कि कन्याओं के भोजन में खीर और मिश्री जरूर खिलाए। ऐसा लगातार 3 शुक्रवार से महालक्ष्मी जल्दी प्रसन्न होगी और आर्थिक परेशानी भी खत्म हो जाती है। और शुक्रवार के दिन गाय के दूध से श्री यंत्र का अभिषेक करें। अभिषेक के उपरांत अभिषेक का जल पूरे घर में फूल के माध्यम से छिड़क दे। पूजा के बाद श्री यंत्र को धन स्थल पर रख दे। ऐसा करने से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। इस दिन दान देने का भी विशेष महत्व होता है, इसलिए इस दिन जितना हो सके गरीबों को दान करे। सफेद रंग की वस्तु या खाद्य पदार्थ का दान करे तो ये ज्यादा शुभ रहेगा। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करूंगा कि महालक्ष्मी का आशीर्वाद सदा आप पर बना रहे और कमेंट में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखे।